Hello guys, this is your YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। और अभी इस वीडियो पे फिर से ALOK INDUSTRIE के रिगार्डिंग एक वीडियो मैं कंपोज कर रहा हूँ। बहुत सारे रिक्वेस्ट के बाद में आप हमारे वीडियो सेक्शन पे जाके किसी भी वीडियो को उठा के देख लीजिए। हर वीडियोस पे 10 से 15 कमेंट ऐसे होंगे जो रिलायंस सॉरी ALOK INDUSTRIE के रिगार्डिंग अपडेट के बारे में थी और उन लोगों का यही कहना था कि कुछ लोगों के लिए सभी लोगों को क्यों ऐसा सोचना। तो मैंने भी यही सोचा कि 10 लोगों के वजह से 100 लोगों को क्यों नाराज़ करूं, उन 10 लोगों को आ, ऐसा करता हूं, इग्नोर ही कर देता हूं, वो अच्छी बात है। देखिए बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट करके गए हैं कि चैनल को अनसब्सक्राइब कर दिया आज से, क्योंकि मैंने ALOK INDUSTRIE पे कहा था कि पूरे वीक पे लोअर सर्किट लगेगा और आज आपने देखा कि पूरे वीक पे लोअर सर्किट लग गया। मैंने वीडियोस भी 3 दिनों से बंद कर दिया था बनाना, नहीं तो आप कहीं ना कहीं यही सोचते कि हमारे वीडियोस की वजह से पैनिक सिचुएशन बनती है और सेल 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 और सेल नज़र आता ALOK INDUSTRIE पे। ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। मिलियंस ऑफ TRADING हो रही है ALOK INDUSTRIE पे, करोड़ों की TRADING हो रही है। मिलियंस की तो मैं बात छोड़ दूं, करोड़ों की TRADING हो रही है। हमारे चैनल की औकात नहीं है, हमारे चैनल पे इतने व्यूअर्स नहीं हैं कि इतनी बड़ी क्वांटिटीज़ में सेलिंग प्रेशर हावी करे हमारे वीडियोस से, ठीक है। ये ऊपर से पैनिक सिचुएशन हुआ है, एक नोटिस आई है। देखिए स्टॉक जब चलता है ना, मैं एक चीज़ आपको फिर से कहता हूँ, आपके आस पड़ोस में अगर कोई आदमी, अगर कोई इंसान, अगर कोई भी हो पर्सन जो ऊपर जाता रहता है, ऊपर जाने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है, उसी के पैरों को खींचा जाता है नीचे लाने के लिए, ठीक है। ये एग्जाम्पल पूरी तरीके से सूट करती है ALOK INDUSTRIE पे। मैं आपको कल सुबह इसके रिगार्डिंग एक वीडियो और बनाऊंगा जिस पे आपको ALOK INDUSTRIE के रिगार्डिंग एक बहुत बड़ी खबर और साथ में रिलायंस इंडस्ट्री की तरफ से आ, इसका एक सपोर्ट मिला है और same case same case ALOK INDUSTRIE के रिगार्डिंग जैसा कि इनके TRADING को मांगा गया है नोटिस सेबी की तरफ से, वैसा ही उस कंपनी को भी मांगा गया है। तो मैं आपको वो कल करूंगा क्योंकि हमारे पास वो डिटेल्स अभी तक नहीं आई हैं, पूरी डिटेल्स, तो मैं आपको वो कल बताऊंगा, ठीक है। लेकिन अभी आज इस पर्टिकुलर वीडियो पे ALOK INDUSTRIE के रिगार्डिंग देखिए क्या हुआ, तो आप आज की TRADING देख के चौंकने वाले हैं। जी हाँ, ट्रेडेड वॉल्यूम 12 करोड़ शेयर्स की, 12 करोड़ शेयर्स की TRADING हुई है, चार लाख चौवालीस हज़ार शेयर्स की बिड पड़ी हुई है। मंडे का TRADING सेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट TRADING सेशन होगा ALOK INDUSTRIE के लिए, याद रखिएगा हमारी बातों को।
यहाँ से सर्किट लेवल घूम भी सकता है, अपर सर्किट पे कन्वर्ट हो सकता है स्टॉक। और इसी के वजह से मैं आज वीडियो बनाने पे मजबूर हुआ हूँ। हमारी इस बात को याद रखिएगा कि चालीस रुपये का मैंने उस वीडियो पे बोला भी था कि एटलीस्ट चालीस रुपये तक ये स्टॉक जा सकता है, और इवन इससे नीचे अगर गया तो फिर थर्टी रुपीज़, इससे नीचे मुझे नहीं दिख रहा। तो देखिए चालीस रुपये के लेवल पे इस स्टॉक का अपर सर्किट लोअर सर्किट खुल गया था, आपने देखा होगा। और ALOK INDUSTRIE ने अपर सर्किट भी लगाया था। दोनों में से किसी एक एक्सचेंज पे आ, मैं इसको आज देख नहीं पाया हूँ कि कौन से एक्सचेंज पे अपर सर्किट लग चुका था, लेकिन सर्किट खुल खुल गई थी, लोअर सर्किट खुल गई थी, जिसके वजह से इस स्टॉक पे इतनी भारी भरकम वॉल्यूम पे TRADING हुई है। अभी आप हमें एक चीज़ का एग्जांपल दे दे दीजिए, अगर कंपनी बुरी होती तो इन 12 करोड़ शेयर्स में, 12 करोड़ शेयर्स में ऐसे कितने लोग होंगे जिन्होंने आज पोजीशन बनाया होगा। वो लोगों, उन लोगों के बारे में हमें एक बार ज़रूर बताइएगा कि वो लोग, वो लोग क्या करेंगे इस स्टॉक पे जिन्होंने पोजीशन बनाया है। आप देखिए अड़तीस परसेंट शेयर्स की डिलीवरी हुई है, लगभग चार करोड़ छप्पन लाख संतानवे हज़ार तीन सौ पंचानवे शेयर्स। तो वो क्या कर रहे हैं इस पर्टिकुलर प्राइस पे स्टॉक को बाई करने के बाद। देखिए चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। कोई भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं है, nobody is hundred percent perfect in himself. अपने आप में कोई भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं है, तो स्टॉक मार्केट में कोई स्टॉक हंड्रेड परसेंट परफेक्ट कैसे हो सकता है। आपको दिमाग लगाना ही होगा और पेशेंस रखना होगा। मार्केट में अगर आपको विन करना है तो सबसे बड़ी चीज़ होती है पेशेंस। पेशेंस जिनके पास है वही लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर बन सकते हैं, अदरवाइज़ कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो स्टॉक मार्केट पे पैसे बना ले लॉन्ग टर्म पे। आप पेशेंस से रह ही नहीं पाएंगे। जब मैं वीडियोस पे कहता था कि प्रॉफिट बुक कर लीजिए, स्टॉक का प्राइस चालीस पैंतालीस पे था तभी, तब हमें इतनी सारी आ, मतलब आ, कमेंट का सामना करना पड़ा, मुझे वो वीडियो डिलीट करनी पड़ी। यहाँ तक कि मनी कंट्रोल के एप्लीकेशन में एक सेगमेंट है जहाँ पे लोग अपने अपने गॉसिप करते हैं, मतलब आ, तो मनी कंट्रोल के एप्लीकेशन सेक्शन पे एक आ, है जहाँ पे मैसेजिंग सिस्टम होती, वहाँ तक चैनल के रिगार्डिंग बहुत सारी अफवाहें फैलाई जा रही थी। लास्ट में मैंने वो वीडियो डिलीट किया। तो ये सभी चीज़ें होती रहती हैं, मैं मानता हूँ, बट मैं, मैं बेसिकली मुझे चैनल से बहुत ज़्यादा अर्निंग्स और बहुत ज़्यादा इन सभी चीज़ों से मतलब मुझे ये नहीं रहता। मैं कभी भी अपने काम को ऐसे नहीं देखता हूँ कि मैं पैसे कमाने के लिए देख रहा हूँ, ठीक है। नहीं तो हम हमारे मेल पे डेली डेली का डेली एक से दो दिन गैप करने के बाद प्रमोशनल के लिए, प्रमोशन के लिए बहुत सारे लोग हमें मेल करते हैं। मैं किसी को भी रिप्लाई नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि इन सभी चीज़ों को करके कुछ नहीं होने वाला। लोगों को धोखा देना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, ठीक है। बहुत सारे, इतने सारे एंजिल एंजिला ब्रोकिंग, उसके बाद आप ज़ेरोधा ले लीजिए, अपस्टॉक्स ले लीजिए, कोटेक ले लीजिए, आईसीआई सिक्योरिटी ले लीजिए, कौन से ऐसा ट्रेडिंग ब्रोकर नहीं है जिन्होंने हमें मेल नहीं किया। ऊपर से बहुत सारे ऐसे ऐसे लर्निंग लर्निंग जो कराते हैं स्टॉक मार्केट के कोर्सेस, उनके रिगार्डिंग हमारे पास इतने सारे मेल आए हुए हैं। उनके पास भी यही चीज़ है कि हमें आप अपने क्लाइंट के पास हमारा ये ऐड चलाइए और उसके बाद एप्लीकेशन को रन करवाइए और कस्टमर ला के दीजिए, आपको डायरेक्ट बेनिफिट दिया जाएगा या फिर आप परसेंटेज पे कीजिए। मैंने कभी भी इन सभी चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया, इसीलिए दिल पे लग जाती है कुछ बातें कि ये आज ALOK INDUSTRIE पचास रुपये तक पहुंच गया, तब भी लोगों को ये संतुष्टि नहीं है कि इस चैनल ने क्या किया, और इसके बाद भी ब्लेम। और मुझे मतलब मैं क्या कहूँ आपको, सही चीज़, सही जो इंसान रहता है ना उनको दिल पे लग जाती है। हर इंसान एक जैसा नहीं आता। हमारे हमारे हैंड्स की फाइव फिंगर्स इक्वल नहीं दी है गॉड ने, भगवान ने। क्यों? क्योंकि उनको पता था अगर फाइव फिंगर्स को इक्वल कर दूँ ना तो सारे काम जो हम कर पा रहे हैं ना वो कर ही नहीं पाएंगे। तो इसीलिए हमारी पांचों उंगलियां बराबर नहीं हैं। तो फ्रेंड्स मैं यही कहूँगा कि हम भी जो इंसान है ना सब एक जैसा नहीं है। कोई कोई ऐसा है जो इस चीज़ को इग्नोर कर देता है, उनसे कोई मतलब नहीं है। बट मैं अपने फ़ायदे के लिए कभी भी नहीं देखता हूँ और वीडियोस कंपोज करता हूँ, तो इसीलिए। तो फिर भी जो 100 लोग हैं उन्होंने ऐसे ऐसे कमेंट किए कि दिल में एक खुशी हुई, एक सैल्यूट करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से उन सभी को। आ, मैं thank you कहना चाहता हूँ कि उन्होंने हमें मोटिवेट कर दिया एक तरीके से, ठीक है। तो ALOK INDUSTRIE मंडे का ट्रेडिंग सेशन याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और मंडे को हो सकता है कि इसमें अपर सर्किट, लोअर सर्किट और ये जो सीन चल रहा है ये हो सकता है चेंज हो जाए या फिर नहीं भी हो सकता। एक फोर्टी रुपीज़ का लेवल है, यहाँ पे स्टॉक एक बार सपोर्ट अगर ले लिया तो फिर स्टॉक पे सर्किट खुल जाएगा। आज खुला भी था बट सेलिंग प्रेशर काफ़ी हैवी थी, बहुत ज़्यादा सेलर्स थे, सेलर्स एक्टिवेट हैं, तो होने दीजिए। अभी कहीं पे नीचे जाके ज़रूर रुकेगा, डेफिनेटली रुकेगा, स्टॉक में किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं है। और मैं एक वीडियो आपको कल सुबह प्रोवाइड करवाऊंगा क्योंकि डिटेल्स पूरी तरीके से कलेक्ट नहीं हुई है, तो मैं बिना डिटेल्स के और बिना कंफर्मेशन के वीडियोस तो बिल्कुल भी नहीं बनाता हूँ, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को मैं एंड करता हूँ। मैं, मेरा आने का मकसद यही था कि आप सबों से फिर से ALOK INDUSTRIE के रिगार्डिंग एक बार फिर से माहौल बनाया जाए। और चलिए देखता हूँ कहाँ तक फिर से आपके साथ रह पाता हूँ आलोक, ALOK INDUSTRIE के रिगार्डिंग। वीडियो अगर अच्छी लगी होगी, देखिए इसमें कुछ तो मैंने कहा नहीं ALOK INDUSTRIE के बारे में, ठीक है ना, ऊपर नीचे की बातें। अभी तो सर्किट लगा हुआ तो लगने दीजिए, नीचे जाने दीजिए, अपॉर्चुनिटी ढूंढिए जहाँ पे मौका मिले एक बार फिर से इस स्टॉक को देख सकते हैं। स्टॉक में किसी तरह की कोई भी आ, मतलब परेशानी वाली बात तो मुझे नहीं लगती है। बाकी मर्जी आपकी होगी, पैसा आपका होगा, आप अपने हिसाब से इन्वेस्टमेंट कीजिए, ठीक है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल विजिट करने के लिए। Thank you.